हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आज हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को विजुअलाइज करेंगे। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या है उसके बारे में सबसे पहले बता देते हैं। आपने चार्ज के बारे में सुना होगा, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज। कोई भी यहाँ पे चार्ज ले लीजिए, पॉजिटिव या निगेटिव, वो अपने चारों तरफ एक फील्ड बनाता है। अगर वह रेस्ट में है तो कोई भी रेस्ट चार्ज अपने चारों तरफ एक फील्ड बनाता है जिसे इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं। या पॉजिटिव हो या निगेटिव मैटर नहीं करता है। वो सेम चार्ज को हम अगर कुछ वी वेलोसिटी से आगे की तरफ ले जाएं या चार्ज मोशन में आ जाता है तो अपने चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ साथ एक और स्पेशल फील्ड बनाता है जिसका नाम क्या है, मैग्नेटिक फील्ड। और इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड जब एक साथ प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कोई चार्ज मोशन में, जैसे कोई चार्ज कोई मोशन में है तो अपने चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड साथ साथ प्रोड्यूस कर रहा होगा, और उस फील्ड को बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बोलते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड हमें वेव के रूप में दिखाई देता है या वेव के रूप में हम उसको कंसीडर करते हैं, और वह वेव किस तरह से प्रोपागेट करता है, किस तरह से आगे जाता है, उसी के बारे में विजुअलाइजेशन है यहाँ। तो देखिए, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड परपेंडिकुलर होता है मैग्नेटिक फील्ड के, ठीक है, और दोनों का डायरेक्शन सेम होता है, दोनों एक ही डायरेक्शन में जाते हैं, आपस में परपेंडिकुलर होते हैं और दोनों का डायरेक्शन सेम होता है। इस चीज़ को विजुअलाइज करने के लिए वेव के फॉर्म में देखिए कि दोनों तो वेव के फॉर्म में दिखाई देता है। देखिए यहाँ पे आपको दिखाया गया है जो रेड कलर का वेव दिखाई दे रहा है वो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड है, और जो ब्लू कलर का दिखाया गया है वो आपका मैग्नेटिक फील्ड है। तो देखिए किस तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड देखिए कुछ इस तरह से जा रहा है। देखिए आप इसको टू डायमेंशनली बनाना तो संभव नहीं है, आप बस फिगर में देख सकते हैं उसको कि किस तरह से वहाँ पर वेव जा रहा है। अब हम आपको क्या दिखा सकते हैं, आपको हम वेरिएशन दिखा सकते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का। एक्स एक्सिस में वेरिएशन, वाई एक्सिस में वेरिएशन और जेड एक्सिस में वेरिएशन। यानी कि एक्स एक्सिस में अभी 152 डिग्री पे है, वाई एक्सिस में 125 डिग्री पे है और जेड एक्सिस में 193 डिग्री पे है। तब आप अच्छे से विजुअलाइज कर पा रहे हैं। और देखते हैं क्या होता है यदि हम इसमें, अ, हम वेरिएशन करते हैं। तो सबसे पहले आपको हम एक्स एक्सिस में वेरिएशन करके दिखाते हैं। देखिए कुछ हम वेरिएशन किए हैं 150 डिग्री। अब देखिए ध्यान दीजिएगा 144 डिग्री, बहुत कमाल का विजुअलाइजेशन देखने को मिल रहा है। और देखिए 100 डिग्री, 110 डिग्री से क्या हुआ, हम सिर्फ रेड वाले पोर्शन को ही अच्छे से देख पा रहे हैं, उधर वाले पोर्शन को हम नहीं देख पा रहे हैं। देखिए इस तरह से 66 डिग्री में, और देखिए इस तरह से दिख रहा है। अब हम क्या करते हैं, इसको इतना डिग्री पे छोड़ देते हैं लाकर।
जैसे पहले था। अच्छा, ऐसा ही था पहले। उसके बाद वाई एक्सिस में वेरिएशन करते हैं। देखिए वाई एक्सिस में 175 डिग्री पे इस तरह से दिख रहा है, अब 238 डिग्री पे इस तरह से दिख रहा है। तो बहुत कमाल का विजुअलाइजेशन देखने को मिल रहा होगा। देखिए हर बार कुछ अलग-अलग शेप देखने को मिल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं समझना है कि कोई चेंज हो गया कोई चीज़, बस देखने का एंगल चेंज हुआ है जिसके वजह से थोड़ा आपको अजीब दिखाई दे रहा है, ठीक है, बाकी सारा कुछ सेम ही है। तो देखिए अब यहाँ पे भी ऐसे देख सकते हैं आगे की तरफ कितना कमाल का विजुअलाइजेशन है। तो फ्रेंड्स आपको और बता दें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है इसका प्रॉपर्टी क्या है या इसका कोई एग्जाम्पल क्या है। तो इसका एग्जाम्पल का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, light is a electromagnetic wave. जो हमारा लाइट है वह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, ठीक है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को ट्रेवल करने के लिए नो मीडियम, कोई मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ता है, नो मीडियम रिक्वायर्ड, कोई भी मीडियम का रिक्वायर्ड नहीं पड़ता है। लाइट तो हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ही, और क्या है जो हमारा एक्सरेज है, अल्फा रे है, बीटा रे है, गामा रे है, रेडियो वेव है, ये सब सारे हमारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हैं। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, और आ गया तो कमेंट में अगर आपका कोई विजुअलाइज करना है कोई टॉपिक को तो उसको लिखना मत भूलिएगा। Thank you.